2014 में पूरे भारत में मोदी लहर चल रही थी। शुरुआती दौर में एक चाय वाला रह चुके गुजराती को आम इंसान अपना हीरो चुन चुका था और उसे प्राइम मिनिस्टर की गद्दी पर बिठाने जा रहा था। उसी वक्त गुजरात के ही एक उभरते हुए उद्योगपति की नींदें उड़ी हुई थी। बात कर रहे हैं हम Balaji Wafers को शुरू करने वाले Chandubhai Virani और उनके परिवार की। चंदू भाई की टेबल पर वह Balaji Wafers को बेचने के लिए 4000 करोड़ का ऑफर पड़ा हुआ था और खरीदार थी Balaji से हजारों गुना बड़ी अंतर्राष्ट्रीय कंपनी PepsiCo, जो India में मिरिंडा, सेवन अप और पेप्सी जैसे कोल्ड ड्रिंक, Kurkure और Lays जैसे स्नैक्स के पैकेट्स बनाकर बेचती है। वैसे तो चिप्स हल्के फुल्के होते हैं, लेकिन इस वक्त वीरानी भाइयों पर चिप्स भारी पड़ रहे थे। यही कारण था वीरानी भाइयों के बेचैनी की वजह। Balaji 2014 में सालाना 1000 करोड़ का बिक्री कर रही थी और Balaji के बढ़ते विस्तार से उनके कॉम्पिटिटर्स बौखला गए थे। वीरानी जब PepsiCo के प्रस्ताव पर विचार कर रहे थे, तब राजकोट के कुछ उद्योगपति और उनके रिश्तेदार उन्हें PepsiCo के 4000 करोड़ के ऑफर को तुरंत ना स्वीकारने के लिए मूर्ख कह रहे थे। उनमें से एक ने चंदू भाई को इस प्रस्ताव को स्वीकार करने के लिए, समझाने के लिए कॉल करा और कहा, चंदू भाई आप जानते हैं कंपनियां बेटियों की तरह होती है, एक विशेष समय के बाद आपको उनकी शादी करानी होगी और उनको अपने नए घर भेजना होगा। इसके जवाब में चंदू भाई ने कहा, ये कंपनी मेरी बेटी या मेरा बेटा ही नहीं, ये मेरा परिवार है और मैं अपने परिवार का सौदा नहीं करता। फाइनली Chandubhai Virani ने किसी भी दबाव या लालच में ना आकर PepsiCo के 4000 करोड़ के ऑफर को ठुकरा दिया। उनके हौसले बुलंद थे और वो Balaji को एक नए मुकाम की ओर पहुंचाना चाहते थे। आज 8 सालों के अंतराल में काफी बदलाव हो चुका है। जो Balaji उस वक्त सिर्फ 3 स्टेट में बिजनेस करती थी, आज वह राष्ट्रीय विक्रेता है। जो Balaji की कीमत PepsiCo ने 4000 करोड़ रुपए लगाई थी, आज वह 30,000 करोड़ से भी ज्यादा की हो गई है। वीरानी भाइयों का 30,000 करोड़ और 40 सालों का सफर बड़ा ही दिलचस्प, प्रेरणादायक और भावनात्मक है। यह कहानी शुरू होती है 1974 में, जब सूखे से पीड़ित जामनगर गुजरात के एक किसान ने अपनी सारी पुश्तैनी जमीन बेच दी और अपने तीनों बेटों को गांव से बाहर जाकर एक नया जीवन शुरू करने के लिए 20,000 रुपए दिए। किसान के उस तीनों बेटों का नाम था कन्नू भाई, भिक्खू भाई और Chandubhai Virani. वीरानी भाइयों को जामनगर में अपने गांव से पलायन करने और काम की तलाश में राजकोट आने के लिए आर्थिक परिस्थितियों ने मजबूर किया था।
उस वक्त वे सिर्फ अपने लिए एक नाम कमाना चाहते थे। तीनों ने राजकोट में खेती उत्पादों और खेतों में लगने वाले सामान और खाद का बिजनेस शुरू किया, लेकिन किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। दो साल में उनका बिजनेस फ्लॉप हो गया। उन्होंने अपने पिता की दी हुई सारी पूंजी भी खो दी। सपने चूर चूर हो गए थे। अपने पास जो कुछ था सब गवा दिया था और तो और अपने बूढ़े पिता से आंखें मिलाना भी मुश्किल हो गया था। फिर 1976 में उन्होंने राजकोट के ही एक सिनेमा घर की कैंटीन में नौकरी करना शुरू कर दिया। उस वक्त चंदू भाई की सैलरी नब्बे रुपया प्रति माह थी। उस थिएटर का नाम था एस्ट्रॉन सिनेमा। तीनों भाई बड़ी मेहनत और लगन से काम करते थे। वे कैंटीन के अलावा फिल्म के पोस्टर चिपकाते और कभी उसी सिनेमा घर के वॉचमैन बन जाते और कभी सिनेमा की फटी हुई कुर्सियां भी सी देते। उनके काम से खुश होकर एक दिन सिनेमा घर के मालिक ने उन्हें उसी कैंटीन को चलाने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया। ये वीरानी भाइयों के लिए बहुत बड़ा मौका था अपने सपनों को साकार करने का। वेस्टर्न कल्चर की बदौलत आज सिनेमा घरों में पॉपकॉर्न की चलन बहुत है, लेकिन उस वक्त थिएटर्स की कैंटीन में पॉपकॉर्न इतने प्रचलित नहीं थे। Chandubhai Virani और उनके दो भाइयों ने कुछ नया करने की सोची। आ, उन्होंने आ, सिनेमा देखने आए हुए लोगों को वेफर्स बेचना शुरू किया। शुरुआत में उन्होंने दूसरों की बनाई हुई वेफर्स लाकर बेची, लेकिन quality और सप्लाई ठीक ना होने की वजह से उन्होंने वेफर्स को खुद बनाना शुरू किया। उनके बनाए हुए वेफर्स लोगों को बहुत अच्छे लगने लगे। एस्ट्रॉन सिनेमा का नाम उनके बनाए हुए वेफर्स के स्वाद से जाना जाने लगा। ऊंची उड़ान भरने के लिए तैयार वीरानी भाइयों ने 1981 में अपने वेफर्स को एस्ट्रॉन सिनेमा के अलावा दूसरे सिनेमा घरों, स्कूल्स और दुकानों में वेफर सप्लाई करने का एक बिजनेस प्लान बनाया। इस बिजनेस प्लान के तहत उन्होंने एक कमरे जितने छोटे से घर में वेफर्स बनाना शुरू किया। लेकिन सफलता का रास्ता इतना आसान नहीं होता। प्रकृति ने वीरानी भाइयों की खूब परीक्षा ली। इस दौरान उन्होंने यह सीख लिया था कि रातों रात सफल हो जाना ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं होता। जहां वीरानी भाई अपनी फिल्म के हीरो थे, तो उसी फिल्म में कुछ दुकानदार विलन थे। कुछ ने उनका बकाया पेमेंट सालों साल ना देकर धोखा दिया, तो कुछ ने यह झूठा दावा करके उनका पेमेंट रोक दिया कि उनके उनके पैकेट्स में वेफर्स खराब निकले जो उन्होंने फेंक दिए। ऐसी कठिनाइयों को एक साइड कर वीरानी भाई निडरता से अपने मुकाम की ओर बढ़ रहे थे। वे अपने साइकिल पर वेफर्स की बोरियां लाद कर और कुछ वक्त बाद अपनी लूणा बाइक पर सवार होकर तीनों भाई एक गांव से दूसरे गांव जाकर अपने वेफर्स की सप्लाई करते थे। 1984 में उन्होंने वेफर्स के पैकेट्स पर अपना नाम लगाना शुरू किया।
उनकी श्रद्धा हनुमान जी के प्रति काफी थी, इसलिए उन्होंने अपने वेफर्स का नाम Balaji रखा, जो कि हनुमान जी के बाल स्वरूप है। इस बढ़ती हुई मांग को पूरा करने के लिए वीरानी भाइयों ने 1989 में Balaji की पहली फैक्ट्री की शुरुआत की, जहां आलू की वेफर्स बनाने का आधा काम मशीनें करती थी। Chandubhai Virani का एक सिद्धांत रहा है कि एक समय में एक इलाका और एक समय में एक लड़ाई। 1992 तक उन्होंने गुजरात में Balaji का साम्राज्य स्थापित कर दिया था। गुजरात में बिकने वाली 10 में से 9 वेफर्स के पैकेट Balaji के बिक रहे थे। अब वे राजस्थान में Balaji का किला खड़ा करना चाहते थे। एक साधारण परिवार और 10वीं तक की ही पढ़ाई करने के बावजूद चंदूभाई का हमेशा से टेक्नोलॉजी के प्रति लगाव रहा है। 1995 में Balaji Wafers के फुल्ली ऑटोमेटेड प्लांट की शुरुआत की गई, जहां आलू को धोने, छीलने, काटने, सुखाने, तेल में तलने और उसमें मसाले मिलाने तक का सारा काम मशीनें करती हैं। इस फैक्ट्री में Balaji प्रति घंटे 250 किलो आलू की वेफर्स बनाती थी। आलू की वेफर्स के साथ Balaji ने अब namkeen बनाने की भी शुरुआत कर दी थी। 2002 में Balaji ने एक नई बहुत बड़ी फुल्ली ऑटोमेटेड फैक्ट्री स्टार्ट की और राजस्थान और महाराष्ट्र में भी अपना नेटवर्क बढ़ाना शुरू कर दिया था। अब Balaji प्रति घंटे 1200 किलो वेफर्स बना रही थी। अपने प्रोडक्ट्स के किफ़ायती दाम और डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ अच्छे रिलेशन की वजह से Balaji की सफलता आसमान छू रही थी और मार्केट की डिमांड को पूरा करने के लिए 2008 में Balaji ने वलसाड़ में अपने नए प्लांट की शुरुआत की, जो उस वक्त एशिया का सबसे बड़ा वेफर्स बनाने का फैक्ट्री था। इसी समय 2008 में Balaji ने मध्य प्रदेश में भी एंट्री मारी। कुछ सालों बाद 2014 में Balaji का खौफ Lays और Kurkure बनाने वाली PepsiCo को सताने लगा था। Balaji की वजह से PepsiCo का मार्केट शेयर गिर गया था लग, और वो लगातार सात वर्षों से लॉस में चल रही थी। Balaji की सक्सेस का राज था इसके quality और फ्रेश प्रोडक्ट्स और कम दाम में ज़्यादा namkeen और वेफर्स देना और अपनी सप्लाई को लगातार बनाए रखना। बिना कोई एडवर्टाइजमेंट के लोगों के दिल में बसने वाले Balaji के कॉम्पिटिटर्स परेशान हो रखे थे। फिर 2015 में इंदौर में अपनी नई फुल्ली ऑटोमेटेड प्लांट खोली और 2020 आते आते Balaji अब 60 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स बनाकर बेच रही थी। जैसे मैंने बताया था कि 1981 में Balaji ने घर से वेफर्स बनाने की शुरुआत की थी। उस वक्त Balaji के साथ पांच वर्कर्स काम करते थे। आज 2022 में Balaji के साथ 7000 से ज़्यादा वर्कर्स काम करते हैं और Balaji को 3000 से ज़्यादा किसान आलू सप्लाई करते हैं। Balaji India में नहीं और 25 देशों में वेफर्स और नमकीन सेल करती है। उनके इस सफर में उनके रिश्तेदारों ने कभी उन्हें बावर्ची कहा और कुछ ने तो कहा ये फेरिए है जो दुकान दुकान जाकर माल बेचते हैं, लेकिन वीरानी भाइयों को इन सब बातों का कोई फर्क नहीं पड़ा। आज की तारीख में Balaji प्रतिदिन साढ़े छह लाख किलो वेफर्स और दस लाख किलो नमकीन बनाती है और सालाना चार हजार रुपए करोड़ का सेल्स टर्नओवर करती है। Balaji की बाजार में हिस्सेदारी की बात करें तो गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान में जब 10 वेफर्स के पैकेट बिकते हैं तो उसमें 6 Balaji के होते हैं। इसका मतलब Balaji इन स्टेट्स में 60% मार्केट शेयर्स है और अगर पूरे India के मार्केट शेयर की बात करें तो यह 11% है। Chandubhai Virani को जब पूछा गया कि विदेशी कंपनियां टीवी पर इतना विज्ञापन देती है और आर्थिक स्थिति से भी वे काफ़ी मजबूत है और उन्हें 150 से भी ज़्यादा देशों में काम करने का तजुर्बा है, फिर भी आप उन्हें मात दे देते हो, उन्हें छठी का दूध याद दिला देते हो, ये कैसे पॉसिबल है? तो चंदू भाई इसके जवाब में कहते हैं कि विदेशी कंपनियां भारत के लोगों को व्यापार का एक साधन मानती है और वे दिमाग के साथ काम करती है और उनमें और हम में सिर्फ इतना फर्क है कि हम दिल से काम लेते हैं। हम लोगों में खुशियां फैलाना चाहते हैं। हमने कभी सेल्स के टारगेट नहीं रखे। हमारा सिर्फ एक ही टारगेट रहता है कि ग्राहक को ताज़ा, अच्छी गुणवत्ता वाला प्रोडक्ट कम से कम दाम में कैसे पहुंचाएं। शायद यही कारण है कि Balaji Wafers सालाना 20 से 25% की रफ्तार से आगे बढ़ रही है। अगर आपको ये बिजनेस स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने परिवार दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं जल्द ही ऐसी दूसरी बिजनेस और marketing केस स्टडीज लेके आ रहा हूँ। आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.